मदद करना सीखिए फाइदे के बगएर, मिलना जुलना सीखिए मतलब के बगएर, जिंदगी जीना सीखिए दिखावे के बगएर आगे बढ़ने वाला व्यक्ति कभी किसी को बाधा नहीं पहुचाता और दूसरों को बाधा पहुचाने वाला व्यक्ति कभी आगे नहीं पढ़ता कभी किसी अच्छे इंसान से गलती हो जाए तो भी सेहन कर लो क्योंकि मोती अगर कचरे में भी गिर जाए तो कीमती रहता है गुस्सा अकेला आता है मगर हमेशा सारी अच्छाई ले जाता है सब्रभी अकेला आता है मगर हमें सारी अच्छाई दे जाता है एक छोटी सी चीटी आपके पैर को काट सकती है पर आप उसके पैर को नहीं काच सकते इसी लिए जीवन में किसी को छोटा ना समझे वह जो कर सकता है शायद आप ना कर पाए अगर कोई व्यक्ति आप से जलता है तो ये उसकी बुरी आदत नहीं है बलकि आपकी काबिलियत है जो उसे ये काम करने पे मजबूर करती है समाज में बदलाव क्यों नहीं आता क्योंकि गरीब में हिम्मत नहीं मध्यम में फुर्षत नहीं और अमीर को जरूरत नहीं किसी की अर्थी यात्रा में जाओ तो ये मत समझना कि आप उसे उसकी मनजल पर ले जा रहे हैं बलकि यहाँ समझना कि अर्थी पर लेटा इंसान मुर्दा होकर भी तुम्हें तुमारी मनजल दिखाने ले जा रहा है जो लोग आपसे जलते हैं उन लोगों से नफरत कभी मत करना क्योंकि यहीं वो लोग है जो यह समझते हैं कि आप उनसे बैतर है जो आपकी खुशी के लिए हार मान लेता है आप उससे कभी जीत नहीं सकते आप अपनी जिंदगी की तुलना अन्य लोगों के साथ मत करो सूर्य और चंद्रमा दोनों ही चमकते हैं लेकिन अपने अपने समय पर मंदिर में वो भगवान है जिसे हमने बनाया है लेकिन घर में माबाप वो भगवान है जिनोंने हमें बनाया है संतुलित दिमाग जैसी कोई सादगी नहीं है संतोश जैसा कोई सुख नहीं है लोब जैसी कोई बिमारी नहीं है और दया जैसा कोई पुन्य नहीं है कई बार चुप रहना बुजदिली नहीं बलकि समझदारी और वक्त का तकाजा होता है जो ग्यानी होता है उसे समझाया जा सकता है जो अग्यानी होता है उसे भी समझाया जा सकता है परंटु जो अभीमानी होता है उसे कोई भी नहीं समझा सकता उसे वक्त ही समझाता है ताकत के संग नेक रादे भी रखना वरना ऐसा क्या था जो रावन हार गया संसार जरूरब के नियमों पर चलता है स्रवियों में जिस सूरच का इंतजार होता है उसी सूरज का गर्मियों में तिरसकार भी होता है आपकी कीमत तब होगी, जब आपकी जरुवत होगी अपने रहस्य किसी को भी मत बताओ, ये आदत आपको खत्म कर देगी छोटी मोटी घटना से हताश मत होईए जो चंदन घिस जाता है, उसे भगवान के मस्तक पर लगाया जाता है और जो नहीं घिस था, वह सर्फ जलाने के काम भी आता है समय जिसका साथ देता है, वह बड़े बड़ो को मात देता है अमीर के घर पर बैठा कववा भी सबको मोर लगता है और गरीब का भूका बच्चा भी सबको चोर लगता है इनसान की अच्छाई पर सब खामोश रहते हैं और चर्चा अगर उसकी बुराई पर हो, तो गुंगे भी बोल पड़ते हैं मंदिरों में क्यों धुनते हो उसे, वो तो वहां भी है जहां तुम गुना और अपराद करते हो कौन कहता है जैसा संग वैसा रंग इनसान लोमडी के साथ नहीं रहता फिर भी शातिर है इनसान शेर के साथ नहीं रहता फिर भी कुरूर है और तो और इनसान वो फितरत है जो कुट्टे के साथ रहता है फिर भी वफादार नहीं है कोई अगर आपके अच्छे कार्य पर संदे करता है तो करने देना क्योंकि शक्त सदा सोने की शुद्धता पर किया जाता है कोईले की कालिक पर नहीं साप के दांट में, बिच्छु के डंक में मदु मक्ही के सर में और इंसान के मन में कितना जहर भरा पड़ा है बता पाना मुश्किल है धन का घमंड दो ही लोगों को होता है जिसे खांदानी जायदाद मिली हो और जिसने धोके से पैसा कमाया हो सत्य की भूक सब को है लेकिन जब सत्य परोसा जाता है तो बहुत कम लोगों को ही इसका स्वाद अच्छा लगता है हमें कितने लोग पैचानते हैं ये माइने नहीं रखता बलकि किस वज़े से पैचानते हैं ये बहुत माइने रखता है